ये तो आपने सुना ही होगा कि apni gali m to kutta bhi sher hota hai। चलिए जानते हैं क्या वजह है ऐसा कहने के पीछे। आपने कहीं पे किसी भी गली में कहीं कुत्तों को एक साथ गुर्राते भौंकते हुए देखा होगा। कुत्तों ने अपनी सीमा बना रखी होती है, चाहे वो एक गली हो चाहे वो एक मोहल्ला हो। उस सीमा में किसी भी बाहर वाले कुत्ते को ये लोग बर्दाश्त नहीं करते और अपनी इस पावर को बढ़ाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पैदा करते हैं। इसीलिए एक बिच तीन महीने में पाँच से दस बच्चे पैदा कर सकती है। जैसे जैसे इनकी तादाद बढ़ती जाती है वैसे वैसे इनका एरिया बड़ा होता जाता है। और इसीलिए ये कहावत भी बहुत फेमस है कि झुंड में तो कुत्ते आते हैं, शेर तो अकेला ही आता है। और ये यूनिटी इनकी हर काम में दिखती है, चाहे वो खाने में हो, लड़ने में हो, सोने में हो, किसी में भी हो। ठंड में ये एक दूसरे का सपोर्ट बनते हैं। इसलिए जिस गली में कुत्ते कम होते हैं वो बड़ी गली के कुत्तों का शिकार हो जाते हैं। इसीलिए झुंड में रहना इनकी मजबूरी है।